ओम शांती आठ बारा दोहजार एकिस आज के मीठे बाबा के मधूर माहा वाक्य मीठे बच्चे संगम के इन अमुलिय घडियों में श्वासों श्वास बाप को याद करों तुमारी एक भी श्वास वियर्थ न जाए प्रश्ण है इस समय तुमारा मनुश्य जीवन बहुत बहुत वेल्यूबुल है कैसे उत्तर है इस जीवन में तुम बाप के बच्चे बन बाप से पूरा वर्सा लेते हो इसी मनुश्य तन में पुर्शार्थ कर तुम कौडी से हिरे जैसा बनते हो बेगर से प्रिंस इंसाल्वेंट से 100% साल्वेंट बनते हो इसलिए तुम्हें इस समय को व्यर्थ नहीं कवाना है हर श्वास बाप की याद में रहकर सफल करना है कर्म करते भी याद में रहना है गीते हैं यह वक्त जा रहा है धारना के लिए मुख्यसार पहला है अपना तथा दुसरों का जीवन हीरे जैसा बनाने की सेवा करते रहना है टाइम, मनी, एनरजी बरबाद नहीं करना है दूसरा दूसरों का कल्यान करने के साथ साथ अपना भी कल्यान करना है बुद्धी रुपी जूली में ग्यान रत्न धारण कर दान भी करना है वर्दान प्रालब्द की इच्छा को त्याग अच्छा पुर्षार्थ करने वाले स्रेश्ट पुर्षार्थी भव स्रेश्ट पुर्शार्थी उन्हें कहा जाता है जो पुर्शार्थ की प्रालब्ध को भोगने की इच्छा नहीं रखते जहां इच्छा है वहाँ स्वच्छता खतम हो जाती है और सोचता बन जाते है जो यहां ही प्रालब्द भोगने की इच्छा रखते हैं, वो अपनी भविश्य कमाई जमा होने में कमी कर देते हैं, इसलिए इच्छा के बजाए अच्छा शब्द याद रखो, स्रेश्ट पुर्शार्थी सदा फ्लो लेस बनने का पुर्शार्थ करते हैं, किसी भी बात मे फेल नहीं होते, स्लोगन है, साधन कमल पुष्प बनकर यूज करो, क्योंकि यह आपके कर्मयोग का फल है, ओम शांती